बड़ा अफसोस है कि हमारे सोसाइटी में कुछ ऐसी समस्याएं है जो कि कल भी थी और आज भी है और पता नहीं कब तक ऐसी समस्याएं हमें आने वाले समय में देखने को और सुनने को मिलेगा आज कि इस वीडियो में हम लोगे बहुत ही गंभीर विस्षय पे चर्चा करेंगे और कोशिस करेंगे कि ऐसी समस्याओं को कैसे जड़ से खतम किया जा सकता है साथी साथ वर्तमान समय में एक एकसिडेंट हुआ है उसको भी जानेंगे और प्रसासन किस तरीके से उसे इग्नॉर कर रही है कैसे ऐसे मुद्दों को वो बढ़ावा दे रही है इस पे भी चर्चा करेंगे इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब किजएगा और इस वीडियो को सेर जरूर किजएगा आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं लड़कियों के लिए कैमपस कितना जादा सुरक्षित है या यूँ बोलें कि कितना जादा आसुरक्षित है मैं उमीद करता हूँ कि इस वीडियो को लड़कियां जरूर फॉलो करेंगे पुरा लास्ट तक देखेंगे और इस वीडियो को अपने गार्जियन तक भी पहुचाईएगा क्योंकि अभी जो चीज़ें हमें कैमपस में देखने को मिली है जो चीज़ें हमें न्यूज पेपर में पढ़ने को मिला है या न्यूज चैनल्स के वीडियो में देखने को मिला है वो गार्जियन के अंदर एक डर पैदा किया होगा तो कहीं न कहीं उन्हें रियालिटी पता चलना चाहिए और समस्याएं कितना गंभीर है उसके बारे में भी उन्हें पता चलना चाहिए तो सबसे पहले मैं आपको अपना एक स्टूरी सुनाता हूँ लगबग तीन साड़े तीन साल का समय यूटूब पे हो रहा है मेरा जिसमें बहुत सारे बच्चों से बाते हुई बहुत सारे लोगों से मुलाका आते हुई और बहुत सारे लोगों की कहानिया यानि उनके रियल स्टूरीज सुनने का मौका मिला जिसमें कुछ ऐसे स्टोरीज रहे या आप यू बोलो कि सिच्वेशन्स जो कि कहीं ने कहीं हमारे समाज के बहुत ही बुरे अस्तर को दिखाता है मेरे हाँ ही पढ़ने वाली कुछ ऐसी लड़कियां थी जिनके गार्जियन एडमीशन होते होते उनका एडमीशन नहीं होने दिये जबकि उनका सेलेक्शन हो गया था बस इसलिए कि लड़की बाहर नहीं जाएगी नहीं तो लड़की बिगड़ जाएगी या लड़की के साथ कुछ हो जाएगा इस लेबल तक का डर है गारजियन के अंदर अपनी बेटियों को लेके एक एकसिडेंट ये भी सुनने को मिला कि एक लड़की है उसके बाजू वाले यानि पडोसन जो होते हैं जो पडोसी होते हैं वो या रिष्तेदार ये उसके गारजियन को सज़ेस्ट कर रहे हैं कि आपके बेटी बाहर पढ़ने जाएगी तो वो बिगड़ जाएगी या आपकी बेटी सुरक्षित नहीं रहेंगे अब मैं आपको बताता हूँ कि ये जो लोग कहने वाले हैं वो क्यों कहते हैं और गारजियन आपके क्यों डर्जाते हैं क्योंकि जब वो निउस्पेपर में ऐसे हेडलाइन पढ़ते हैं कि विस्विद् में वो लाइबरेरी नहीं जा सकती हैं या कोई लड़का उन्हें छेड़ दिया परसान कर दिया और प्रसासन लड़के का ना पता कर लगा पाई ना ही उस पे कोई एक्सन हो पाया जब भी ऐसे हेडलाइन्स निउस में निउस्पेपर में जाता है तो गारजियन के अंदर डर पैदा होता है और फिर वो अपने बच्चियों को बाहर नहीं भेज़ पाते पढ़ने के लिए डर जाते हैं और वही चीजें पडोसी के थरू रिष्टेदार के थरू या स्वैम आपके गारजियन फील कर लेते हैं महसूस कर लेते हैं फिर उस पर आक्सन लेते हैं ऐसे मामलेज अगर साल भर के देखे जाएं तो दस्ते जादा होंगे चुकि अभी मैं बैट के बात कर रहा हूं तो एक डेटा नहीं दिखा पाऊंगा लेकिन हर दो मन तीन मन पे ऐसे केसे सुनने को मिले हैं कहीं छेर चाड़ हुआ है कहीं कोई उन्हें बाइक से कुछ ब लड़कियों से कुछ बाते हुई तो एक लड़की ने बताया कि सर ऐसा हुआ कि हम लोग रात को जब हम लोग रिटर्न हो रहे थे प्रोग्राम से तो एक फोर्विलर हमें फॉलो किया पूरा हॉस्टल तक उसकी हिम्मत इतना कि जब वो थोड़ा ठीज का सैडो वाला एरि खेर वो हॉस्टल नजजदीक था तो लोग अपने हॉस्टल चलेगी लेकिन ऐसे केस से फिर आपको एक निउस्पेपर पढ़ने को मिला होगा कि ऐसा हुआ कुछ और बच्चियों के साथ मेरा कहने के मंदला भी है कि एक विस्विद्याले में नहीं बहुत सर विस्विद् अनुभो किया वो ये है कि जब इनके साथ होता है ये हेडलाइन जरूर आता है जब इनके जो करने वाले लोग हैं उनके उपर जो एक्षन होता है अगर वो हेडलाइन भी आजाए तो लोगों के अंदर एक डर आजाएगा कहने के मतलब ये है कि उसको मारा गया उसको तोड़ा गया बढ़ियां से उसकी कुटाई हुई है या उसको ये पनिस्मेंट मिला है या उसको इतने दिन का जेल हुआ है इतने रुपे का जुर्माना लगा है अगर इस टाइप के हेडलाइन भी आने लगते तभी बहुत ऐ ऐसे मन बढ़े जो लड़के हैं, उनका ये जो माइंड का एक जो सेट है, वो अपने आप डाउन हो जाएगा, उनके अंदर एक डर पैदा हो जाएगा, प्रिसासन जो है इन लोगों पर एक्सन नहीं लेती है, टाल मटोल करती है, या फिर इसको इग्नॉर करने की कोसेश करत है, जिसकी वज़े से ऐसी समस्याएं हमें आए दिन देखनों को मिलता है, और ऐसी समस्याएं बढ़ती नजर आती है, मेरा प्रिसासन से सबसे पहला नरोध ये है, कि वो सेप्टी सेकोर्टी के लिए विस्विद्याला कैमपस में ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं जो हो सकत हैं, चुकि देखो, IAT, BHU हमारे BHU का ही पार्ट है, इटमेंस की कैमपस जुड़ा हुआ है, और बहुत सारे ऐसे इनियोस्येट्व हैं सेप्टी सेकोर्टी को लेके, जो कि उनकी टेकलोजी को यूज़ करके कैमपस में यूज़ किया जा सकता है, हमारे यहां ठीक से हमारे हां CCTV फूटेज कैमरा ज नहीं है, हमारे हां लोकल्स की इंट्री कैमपस में बहुत ज़्यादा है, मैं आपको बता दो कि इसमें से बहुत सारे ऐसे केसे हैं, जैसे कि वो फोरवीलर फॉलो वाला, वो कैमपस का लड़का नहीं हो सकता है, ना कैमपस का लड़को एक पास फोरवीलर हैं ना ही वो ऐसा करने के जूरत करेगा जनरल में बता रहा हूं लोकल्स का आवागमन होने की वज़े से ऐसे कैसे ज्यादा होते हैं क्योंकि उनके लिए बहुत सेफ मिल जाता है यहां पर छेड़ेंगे चले जाएंगे उन्हें कोई पकड़ नहीं पाएगा केंपस क्लड़ का गंदर एक बड़ डर होगा कैसा करेगा तो पकड़ा जाएगा उसके फेसेज पहचाने जा सकते हैं तो प्रसाशन को सेप्टी सेकुरिटी का जो एक पूरा स्केल होता है उसको फॉलो करना चाहिए और जब भी इसमें कोई दोसी करार पाया जाता है तो उस पे एकशन लेना चाहिए और एक और सबसे इंपॉर्टेंट बात जो बातें निकल के निउज में जा रही हैं उस बातों को सही करने के लिए उन्हें जब भी ऐसे मुद्दे सुनने को मिलते हैं तो उस पे इमेडियेटली एकशन लेना चाहिए इट मेंस की थ्वासा मैं समझाना चाहूँगा सबोज की ऐसे केसे सुनने में मिले कि कि किसी लड़की के साथ छेड़चाड हुआ है तो सबसे पहले मौके वारदायत पे या जब भी बात फैल जाए जब पता चल जाए तो प्रसासन चुपी न साधे जैसे अभी हो रहा है अब उस दिव्यांग चात्रा के साथ छेड़चाड हुआ है वो लोग धरना कर रहे हैं हम लोग टुइटर पे भी मैं भी पोस्ट डाला कई सारे वीडियो भी सूट किये गए बहुत सारे लोगों ने इसको फॉलो किया लेकिन मजाल नहीं है कि जो इससे जोड़े प्रसासनिक लोग है उन्होंने इस पे कोई भी कारवाई करी या विजिट करा एटलिस उन्हें बात करना चाहिए और बात करने के बाद एक जो मैसेज होता है वो पब्लिक भी करना चाहिए कि ऐसी अगर चीजे हुई है तो हम उस पे एक्शन लेंगे जिससे कि वो दूर जो लोग इस न्यूज को सुने के डर जाते हैं अपने बच्चियों को नहीं भेजेंगे कम से कम उन्हें तसली मिल जाएगा कि हाँ ठीक है अगर एक्शन लिया जाता है इट मेंस कि लोगों के अंदर डर आएगा और नेक्ट टाम से ऐसा नहीं होगा ये तो मैं बहुत ही मनलब इस्टेप बाइस्टेप एक लॉजिकल टॉक कर रहा हूँ अब बात आती है नितिक्ता का ऐसे जो मन चड़े हुए जो बच्चे है जो बहुत बच्चे नहीं है सैतान है वो वो सायद इस वीडियो को देखेंगे भी नहीं मुझे पता है क्योंकि वो सब ये सब देखते तो सायद वो ये सब करते ही नहीं लटिक्यों के लिए है कि आप लोग अपने के युनिटी बना के रखा करो और कोसिस करो कि ऐसी चीजों पे बाते भी होनी चाहिए देखो लेडिकियों के साथ एक कमी और है कि कभी भी वो अपनी सेफ्टी सेकुरिटी पे खुदी बात नहीं करी, कभी नहीं करी, मेरे को एक बार दिवाली के टाइम एक केस सुनने को मिला, उस समय मैं घर पे था, किसी के वार्डेन ने एक लड़की को परसान कर दिया, वो आ बातों से वो उसे हमेशा टॉर्चर करती थी, फिर मैं आ के बात करोंगा एक बार, खर उस दर्मियान मैं प्रॉक्टरियल बोर्ड को भी कॉंटेक्ट करा, और मैं करवाया भी कि आप बात कर लो, क्योंकि अभी हम लोग बाहर है, आप उनसे बोलो, आपकी समस्या सॉर्ट कर देंगे, लेकिन वोडर ने उनकी हल नहीं करी थी, उसका मैं खुद विक्टम हूँ, मैं खुद उसको ले गया, फिर दूसरे दिन या तीसरे दिन जब मैं आया, फिर उस पर हमने बात करी, फिर उन्होंने वार्दन से बात किया, कैसे कैसे जो भी था, सॉर्ट आउट या फिर वो यह भूल जाते हैं उनका वो यहां पर क्यों हैं तो मैं लड़कियों को कहना चाहूँगा कि लड़कियां जो है वो अपना एक यूनिटी बना के रखें और लड़कियां जैसे अभी जो धरना चल रहा हूं उसमें लड़कियों का पार्ट्स पेट थोड़ाई प तो मैं आप सभी से निवेदन करना चाहूंगा कि अगर यूनिटी नहीं रहेगी तो आपका ऐसे ही जगा जगा पे सोसड होगा और आपका आप कुछ नहीं कर पाओ गया और जब भी वीसी सहाव से मीट अप होता है या ऐसे कोई एड्मिस्टेशन लेवल पर अगर मीट अप होता है तो वहाँ पे आप अपनी सेफटी की आवाज जरूर उठाना अपनी सेफटी की बास जरूर करना जैसे कि अब लाइवरेरी में लड़की हो जाने का परमिसन नही यह गौस्टी नहीं और वो इतनी सेफटी नहीं दे सकते हैं इसलिए उन्हीं दे सकते हैं आप बहुत सारे सेसंच शला सकते हो एज गॉर्लस सेफटी के लिए और लड़कों के अंदर वी एक मानसीक्ता पैदा कर सकतो cricket कर सकते हैं चुपिस आधना या इग्नॉर करना किसी भी समसा का समाधा नहीं है मेरा मानना है ऐसे मुद्दों पर सबसे पहले बाते होनी शुरू होनी चाहिए बहुत रेरली ही लड़कियों के सैप्टी के लिए बाते होती है इवेन अभी किसी लड़की के साथ छेड़ चाड़ हो जाए उसको कोई कफर करना नहीं चाहेगा उस पर कोई भी अपना बयान नहीं देना चाहेगा बिलकुल नहीं देना चाहेगा तो लड़कियां अगर खुद नहीं आएंगे अपने लड़ाई लड़ने तो उनकी लड़ाई कौन लड़ेगा तो प्लीज अगर ऐसा चीजें सुनने में मिलती हैं तो आप उसका सपोर्ट करो उस लड़की का उसके साथ खड़े रहो और हमेशा अपनी सेफटी का जिम्मेवारी खुद लो थोड़ी मोडी बॉक्सिंग तो सीख सकते हो मैं जहां तक समसता हूँ कि थोड़ी मोडी बॉक्सिंग सीख लो और क्योंकि इसकी जूरत अभी आने वाले समय में हमेशा बढ़ेगा कितने लोगों के दिमाग बदलोगे मुँ तोड़ना कोई क्राइम भी नहीं है अराम से एक दो घुसा तो लगा सकते हो बड़िहां से लगा सकते हो चिला सकते हो और कुछ लड़गें तबियस से कुट भी सकती है तो मेरे इसाफ से यह चीज़े आपको अराम से करनी चाहिए मौका मिले चौका मार दो क्योंकि जब वो आपके लिए इतनी सारी चीज़े सोच रहा है वो मौके का एक फायदा उठा रहा है तो आपको जब देखो कि हाँ क्योंकि भाई आपके पास तो सेवन सिक्स सेंस होता है आप समझ में आ जाए कि नहीं हाई यह तो मेरे साथ ऐसा कर रहे हैं तो आप सोच के उस पर अक्शन ले सकते हो को और बागी इसका लिखिद कमपलेंड कर सकते हो सोसल मीडिया है आपके पास तो यूनिटी बहुत ज़्यादा important है girls के लिए और ऐसे मुद्वों पे बात बहुत ज़्यादा important है दोसेज है और इस वीडियो का अगर guardian देख रहे हैं तो मैं guardian से एक बात बोलना चाहूंग love कि जब भी न्यूज में आप ऐसे चीज़े पढ़ते हो इत मिंस कि ये नहीं कि आपने बेटियों को बाहर निकलने से रोकना करता ही ऐसा नहीं करना है सोसाइटी में अच्छाई बुराई सब कुछ है अच्छे लोग भी है आपके बेटी का मदद करने वाले लोग भी है और आपकी बेटी आप अपनी बेटी को खुद इतनी स्ट्रॉंग बना दो कुछ ऐसे चीज़े समझाओ सिखाओ कि वो आके यहां पर आराम से सर्वाइब कर सके वो लोगों से घुल मिल सके बाते कर सके अपनी पढ़ाई कर सके लेकिन उसको रोकना सही नहीं है तो चुकि मैं तो यहीं का हूँ बनारस का हूँ और मैं जो अपने रिस्तेदारों में जाता हूँ चुकि मेरे रिस्तेदार भी बनारस में ही है तो वो लोग भी उस headline को पढ़े होते हैं जबकि उनके लिए बहुत दूर नहीं है फिर भी वो campus का उतना internal knowledge नहीं है हाँ लेकि न्यूज के headline पढ़ लेते हैं तो मेरे सब भी ask करते हैं कि यार आज कल daily ऐसे कैसे सुनने को मिल रहे हैं क्या कर लिए प्रसासन मेरे पास भी कोई जवाब नहीं होता है तो ब्येच्चू प्रसासन को technology का यूज करना चाहिए और जब भी ऐसे इसमें involved लोग मिलें उन पर action लेना चाहिए और उसको बकादर news में headline बनाना चाहिए जिससे की एक दूसरा message भी जाए कि ऐसा करा तो उसकी कुटाई हुई है उसको जुर्माना लगा है या जेल हुआ है जिससे की ये चीज़ें confirm हो जाए बाकी बच्चों को जो ऐसे हैं जो गंदे हैं उनके अंदर डर एक भयाज है दुबारा करने से डरेंगे पुलीस के डंडे के सामने अच्छे अच्छे लोग सुधर जाते हैं बाकी बहुत सारे सुधाव मैं चाहूंगा कि आप लोग कॉमेंट्स में खुद दें लड़िकियां जरूर दें खुद दें और उसको बाकी लोग पढ़ें और उसको अमल करें मैं अलरीडी गर्ल्स के ऊपर बहुत सारे वीडियो बनाया हूँ और उनके सेफटी सेकोरिटी पे उनके सिक्छा पे और मैं एबाद भी बोलता हूँ कि लड़िकियां जब भी गाउं से बाहर निकल के आती हैं पढ़ने के लिए या अपने घर से बाहर निकल के आती हैं प अगर आज तीन सो लड़िकियां बाहर निकल के पढ़ने आएं तो पीछे तीन हजार तीस हजार तीन लाख लड़िकियां छुड गई हैं तो आपको ऐसा करना पड़ेगा आपको इतनी अच्छी पढ़ाई करनी पड़ेगी कि उन बाकी लड़िकियों को मौका मिले पढ़ लेकिन फिर भी वो सर्वोपरी हैं और प्रमुख हैं और हर लड़कों को महिलाओं का रेस्पेक्ट करना चाहिए रेस्पेक्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट इज़्जत नहीं हैं तो प्यार नहीं हो सकता है खर यहां पे तो प्यार की बात ही नहीं कर सकते हैं जब लोग इस तरीके से छेड़ छाड़ प्याज आ रहे हैं तो वहां पर प्यार का क्या ही वैलू है तो ऐसे गंदी मानसिक्ता वाले लोगों को समहल जाना चाहिए किसी न किसी दिन कहीं न कहीं कुटे जाएंगे पहली चीज और दूसरी चीज कि लड़कियां खुद कूट देना इस बार इसमें थोड़ा भी सोचना मत हमारे देश में बहुत सारी विरांगाना है रही है ध्यान रखना और हर एक लड़की विरांगाना है मैं जैसा बोला कि थोड़े मोड़े बॉक्सिंग सीख लो इतने ह हाद मदबूत कर लो कि कम से कम एक दो दाथ तो तोड़ी सो को कम से कम स्टाटिंग के तीन चार गुसों में बहुत बड़ा पंच होना चाहिए यूं समझ में आया है बाकि आप लोग कॉमेंट करके बहुत सरे आइडियास सेयर कर सकते हो और उसको पढ़के आप लोग सीख सकते हो मैं उमीद करता हूँ यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा इस वीडियो को प्लीज सेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब करें और लाइक करें हरहर महादियो मस्कुराते रहें बहुत सरे सुब कामने है करें